आप में से जिन लोगों ने भी मेरी इस वाली वीडियो को देखा है ना, उन लोगों को पता होगा कि मेरे पास एक G T X sixteen fifty, I five ninety three hundred H और एट जी बी RAM वाला एक Laptop है Asus VivoBook Gaming, जिसमें मैं मेनली वीडियो एडिटिंग का काम करता हूँ। उसमें मैंने हाल ही में RAM अपग्रेडेशन की है और उसके दौरान मैंने काफ़ी चीज़ें सीखी हैं जो मैं सोचता हूँ कि मुझे आप सभी लोगों को बतानी चाहिए, और जो पूरा प्रोसेस रहता है RAM अपग्रेडेशन करने का वो भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो आज की वीडियो में मैं वही करूँगा, तो आप ध्यान से देखना, जिसके बाद आप भी अपने Laptop की RAM को UPGRADE आराम से कर पाओगे। Step one, check slot vacancy and compatibility. Slot vacancy check करने के लिए सबसे पहले आपको टास्क मैनेजर को खोल लेना है। टास्क मैनेजर को खोलने के बाद आपको परफॉर्मेंस टैब खोल लेना है। उसके बाद आपको आगे आ जाना है मेमोरी टैब में। नीचे आप देख सकते हो कि स्लॉट्स यूज्ड लिखा हुआ है, जिसमें यहाँ तो मेरे लिखा है वन ऑफ फोर, जो कि भाई बिल्कुल गलत है, एज मेरे Laptop में सिर्फ दो ही स्लॉट्स हैं, जिनमें से एक तो है जो प्री ऑक्यूपाइड आता है और दूसरा जो है आज की वीडियो में हम फिल करने वाले हैं, ऑक्यूपाई करने वाले हैं विद RAM, जो कि हम इंस्टॉल करेंगे in future in this video. Okay, तो यही सेम चीज़ आप सभी लोगों के साथ भी ट्रू हो सकती है कि आपके भी टास्क मैनेजर में गलत इन्फॉर्मेशन शो हो रही है। तो आपको एक बार अपना Laptop खुद खोल के ही चेक कर लेना है कि आपके पास स्लॉट है या नहीं। नहीं तो आप एक टेयर डाउन वीडियो देख सकते हो, अपने Laptop का नाम लिख के आगे टेयर डाउन वीडियो सर्च कर लेना, उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या है आपके Laptop के इंटरनल्स में, और आपको मतलब एक आइडिया हो जाएगा कि क्या क्या एक्सपेंडेबिलिटी है आपके Laptop की। वैसे तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपके पास लिखा हुआ है वन ऑफ फोर या वन ऑफ टू, तो आपके पास 99% चांसेस हैं कि एक स्लॉट तो खाली होगा ही, लेकिन आप एक बार डबल चेक जरूर कर लेना। स्लॉट वैकेंसी चेक करने के बाद आपको RAM कंपेटेबिलिटी चेक करनी है, जिसके लिए आपको मेनली चार चीज़ें चाहिए, जिनमें से फर्स्ट है RAM क्लॉक स्पीड, उसके बाद आता है RAM सी एल काउंट, और उसके बाद आता है RAM D D R version, और उसके बाद आता है RAM साइज। तो इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान से देखना है कि कैसे आपको इनको फाइंड करना है अपने Laptop के अंदर, और उसके बाद उस चीज़ को नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसके अंदर ही टास्क मैनेजर के अंदर ही यहाँ पे RAM क्लॉक स्पीड देखने को मिलेगी, जो कि मेरी है twenty four hundred M T per second, megahertz per second भी कह सकते हैं, कुछ भी कहो सेम ही चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये वाली मेरे RAM की स्पीड है, तो मैं इस चीज़ को नोट डाउन कर लूंगा। उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जिससे आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है जिसका नाम है CPU Z। उसके अंदर आने के बाद आपको कुछ ऐसी इंटरफेस देखने को मिलने वाली है, और यहाँ से आपको जाना है मेमोरी टैब में, और नीचे आप देख सकते हो कैश लेटेंसी लिखी हुई है सी एल, जिसका मेंशन मैंने पहले भी किया है, तो ये RAM का सी एल काउंट है। तो यहाँ पर आपको इसको नोट डाउन कर लेना है, जैसा मेरा है 17 क्लॉक्स, तो मैंने भी नोट डाउन कर लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो जनरल टाइप, उसके अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो कि डी डी आर का एक वर्जन लिखा हुआ है, मेरा है डी डी आर फोर, आपका जो भी है आपको उसको भी नोट डाउन कर लेना है। उसके बाद बात करते हैं लिस्ट की फोर्थ चीज़ की, जो कि है RAM साइज। तो RAM साइज टोटली डिपेंड करता है आपके बजट के ऊपर, और दूसरी जो मेन चीज़ है वो है आपके काम के ऊपर। तो यहाँ पर मैं आपको एक चार्ट दिखा देता हूँ कि किन काम के लिए कितनी RAM आपको चाहिए, तो इसको रेफर करके आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कितनी RAM चाहिए। Step two, order the compatible RAM. सबसे पहले आपको वेबसाइट या ऐप खोल लेना है जहाँ से भी आप ऑर्डर करने वाले हो RAM. तो उसको खोलने के बाद आपको कुछ ऐसे सर्च करना है अपने वाले कीवर्ड्स के साथ जो आपने नोट डाउन करे हैं। यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। Four G B D D R four twenty four hundred M T per second C L seventeen laptop RAM. Laptop शब्द ज़रूर इंक्लूड करना है, एज Laptop का फॉर्म फैक्टर अलग होता है RAM का और डेस्कटॉप का अलग होता है, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रख लेना, ठीक है। सर्च करने के बाद आपको बहुत सी रैम्स देखने को मिलने वाली हैं, आपको बहुत ही ध्यान से सिलेक्ट करनी है RAM जो भी आप खरीदने वाले हो। आपको ध्यान रखना है कि डी डी आर वर्जन जो है वो बिल्कुल सेम रहना चाहिए और क्लॉक स्पीड बिल्कुल सेम रहनी चाहिए। जो सी एल काउंट है वो एक दो डिजिट्स ऊपर नीचे हो सकता है, इतना बड़ा इशू नहीं है वो। इन सभी पैरामीटर्स को ध्यान में रख के आपको RAM को ऑर्डर कर लेना है और जब आपके पास RAM पहुंच जाएगी उसके बाद हमारा स्टेप थ्री शुरू होता है जो कि है installing RAM in the laptop. So this is the RAM जो कि आज की वीडियो में मैं इंस्टॉल करने वाला हूं अपने Laptop के अंदर, आप देख ही सकते हो। जिसको करने के लिए मुझे चाहिए एक स्क्रू ड्राइवर जो कि कंपैटिबल है मेरे Laptop के स्क्रूज के साथ। इसके साथ आपको Laptop को खोलना है तो आपको Laptop को करना पड़ेगा उल्टा और देखना पड़ेगा कि कितने ज़्यादा स्क्रूज पीछे आपको ऑलरेडी विजिबल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे one two three and four चार स्क्रूज हैं, तो इनको मैं सबसे पहले खोल दूंगा। माइंडलेसली आपको ये चारों स्क्रूज तो खोलने ही पड़ेंगे, ठीक है। लेकिन सिर्फ इन स्क्रूज को खोल के आपका काम नहीं चलेगा, आपको इन रबर पैडिंग्स के नीचे भी देखना है, ठीक है, क्योंकि इनके नीचे भी हिडन स्क्रूज होते हैं तो उनको भी आपको खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरे दो रबर पैडिंग्स के नीचे स्क्रूज हैं, तो मैं स्क्रू ड्राइवर के साथ इस पैडिंग को खोल लूंगा और उसके नीचे से जो स्क्रू है उसको बाहर निकाल लूंगा। थोड़ा सा डेलिकेटली करना है इस काम को, एज रबर पैडिंग ख़राब नहीं करनी है आपको, उसको मतलब स्क्रैच नहीं करना है, टेयर नहीं करना है, ठीक है। दोनों साइड पे ये चीज़ करने के बाद मेरा Laptop जो है वो फ्री हो जाएगा एक हिसाब से स्क्रूज से, और मैं इसको मतलब एक्चुअल में खोल सकता हूँ। अब अभी Laptop को खोलने के लिए आपको अपने हाथों से Laptop की साइड्स को प्राई करने की कोशिश करनी है और उनको खोलने की कोशिश करनी है। आपको ये काम काफ़ी धीरे से और डेलिकेसी के साथ करना पड़ेगा, क्योंकि भाई अगर आपने इसको मतलब कि ख़राब किया तो आपका Laptop टूट सकता है, फ्रेम टूट सकता है नीचे वाला, ठीक है। तो ध्यान से करना। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप एक thin plastic pry tool use कर सकते हो। मैं बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप कोई भी मेटल की चीज़ यूज़ करो। Laptop खोलने के बाद कुछ ऐसे इंटरनल्स आपको देखने को मिलने वाले हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेरा खाली वाला RAM स्लॉट, नीचे भी भाई ये RAM ही लगी हुई है जो पहले आती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेरी RAM और अभी मैं आपको इसको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। आपको सबसे पहले ये कट है ना जो, उस कट को मैच कर लेना है जो कि बोर्ड के ऊपर है कट, उसके साथ, और ऐसे इंसर्ट करना है RAM को और उसके बाद सीधा क्लिक कर देना है नीचे की तरफ। बहुत ही इजी टास्क है भाई, कोई भी बंदा इस चीज़ को कर सकता है, बिल्कुल मतलब हलवा है भाई, टेंशन मतलब बिल्कुल भी। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये है RAM, कुछ ऐसी दिखती है जब इंस्टॉल हो जाती है। तो काफ़ी इजी चीज़ है भाई, आपको ये करके सीधा अपने Laptop को बंद करना है, लिड को फिर से मतलब लगाना है जो बैक लिड है, और लगाने के बाद भाई आप इंजॉय कर सकते हो अपनी अपग्रेडेड RAM. अगर हम अभी छोटी सी डिस्कशन करें कि is it worth it to upgrade RAM और नॉट, तो भाई मैं बोलूँगा कि बिल्कुल वर्थ it है भाई। मेरी जो Laptop परफॉर्मेंस है इस चीज़ के साथ भाई बहुत ही ज़्यादा बूस्ट हुई है, बहुत ही ज़्यादा मुझे एफ पी एस बूस्ट भी देखने को मिले हैं और भाई बहुत ही ज़्यादा परफॉर्मेंस बूस्ट तो देखने को मिला ही है। तो आपको Laptop की RAM ज़रूर UPGRADE कर लेनी चाहिए अगर आप कर पाओ, क्योंकि ये काफ़ी कम बजट में आपका काफ़ी काम मतलब बढ़िया कर सकती है, आपकी काफ़ी परफॉर्मेंस बढ़ा सकती है। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और मेरी आने वाली वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और अभी मैं कंसिस्टेंट होने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ यूट्यूब के ऊपर, एंड I hope so कि I deliver on this and I perform well. तो अभी मैं चलता हूँ, जल्दी मिलूंगा आपको एक और नई ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।